का चोहान कख्षा दूसरी की छात्रा आज आपके सामने खास्ते कवीता सिक्षा प्रस्तूत करने जा रही हूँ जिसके कभी है श्रीशेल चत्रवेद्धी जी जब मैं अपने नाना जी को बताया कि मैं रब्य प्रतिशतंग कलेकर पास हो गई हूँ नाना जी बोले आज कल के बच्चे क्या गजब ढा रहे हैं पता नहीं क्यों पढ़ाई में इतने नमबर ला रहे हैं हम तो साथ आठ भाई थे पढ़ाई में खूब दिल लगाया करते थे दब जाके सबके मिलाके साथ सतर प्रतिशत आया करते थे होसले इतने बुलंद कभी हम उदास नहीं होएं एक ही कक्षा में दो भाईयों से जादा कभी पास नहीं होएं छोटा भाई कहीं ट्यूश्य नहीं पड़ा पूरा जोड लगा दिया पर मैडम जी अगली कक्षा नहीं चड़ा ना ना जी बोले बार भी में मेरे अकेले चालीस प्रतिशत आये थे घर वाले तो क्या बाहर वाले भी फूले नहीं समाये थे हमारे समय के बच्चे बढ़ाई से नहीं गबराते थे एक ही कक्षा में कई कई वर्ष लगाते थे उन्हें क्लास का मोनीटर बना दिया करते थे वही बच्चे आज के विजेता बन गए उस समय के सारे मोनीटर आज देश के नेता बन गए धन्यावाद